हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। अगर आप भी एक मी का टीवी यूज़ कर रहे हो या फिर कोई Android tv यूज़ कर रहे हो और आप फाइल ट्रांसफ़र के लिए अगर xender ढूंढ रहे हो कि कैसे xender को install किया जाए अपने Mi tv में या Android tv में, तो आज के इस वीडियो में आपको वही बताने वाला हूँ कि कैसे आप xender को install कर सकते हो अपने Mi tv या फिर Android tv में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को पहले लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए कुछ ऐसे ही Mi tv से रिलेटेड इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। और दोस्तों अगर आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो देखना है तो ज़रूर से कमेंट करके मुझे बता दीजिए। दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगी xender का APK file, आपको उसी को डाउनलोड करना है और उसको फिर अपने पेन ड्राइव में आपको ले लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर पेन ड्राइव में अपने उस app को ले चुका हूँ और यहाँ पर है वो xender। तो इसको install करने से पहले आपको ज़रूरत पड़ती है एक और app की। दोस्तों इस app का नाम है Set Orientation, इसका भी लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर अगर आपके पास एपटॉइड टीवी है तो आप वहां से भी इसको install कर सकते हो। install करने के बाद सबसे पहले इस app को आपको ओपन करना है और यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट ये दोस्तों आपको डिसेबल मिलता है, कुछ इस तरह से आपको मिलेगा। आपको इसको करना है यहाँ पर लैंडस्केप पे, आप इसको लैंडस्केप पे करके ओके कर दीजिए। बस इस app में इतना ही काम आपको करना है। अगर दोस्तों आपके टीवी में एपटॉइड टीवी है और आप सोच रहे हो कि वहीं से आप xender को install कर लो, तो यहाँ पर एक मिलेगा जियोनी xender, तो आप इसको बिल्कुल भी मत करिएगा। वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक मिल रहा है आपको उसी से अपने टीवी में xender को install करना है, तो बिल्कुल आप इस वाले app को यहाँ से install मत करिएगा, अदरवाइज आपके टीवी में काफ़ी प्रॉब्लम आपको फेस करने को मिलेगी। तो चलिए अब install कर लेते हैं xender को। सबसे पहले मैं यहाँ पर जाता हूँ टीवी मैनेजर के अंदर में, उसके बाद install बाय यूएसबी, यहाँ पर मैंने अपना यूएसबी सिलेक्ट किया। अब यहाँ पर xender है, इसको आपको कर लेना है install, तो मैं इसको install यहाँ पर कर ले रहा हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि xender जो है वो टीवी में install हो चुका है, तो आपको यहीं से इसको ओपन कर लेना है। मैं यहीं से इसको ओपन कर लेता हूँ, तो कुछ इस तरह से आपको यूज़र इंटरफेस यहाँ पर दिख जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरह से xender ओपन हो जाता है। अब अगर आपको अपने फ़ोन से फाइल वगैरह ट्रांसफ़र करना है तो आप इजीली ट्रांसफ़र कर सकते हो। अगर आपको अपने टीवी में किसी app को install करना है तो आप मोबाइल से वो सब भी काम कर पाओगे। तो चलिए अब यहाँ पर ज़रूरत पड़ती है कि आप अपने Mi tv में एक माउस को कनेक्ट कर लें। अगर आपके पास माउस नहीं है तो मैंने कल एक वीडियो बनाया था ऐसे आप अपने टीवी में माउस का यूज़ कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन से, तो ज़रूर उस वीडियो को आप देखिए और अपने फ़ोन को ही एज अ माउस आप यूज़ कर पाएंगे। अब जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर माउस अपना कनेक्ट कर लिया है। अब अगर मुझे कोई फाइल यहाँ पर सेंड करनी है तो सिंपली आपको xender आपने यूज़ किया ही होगा अपने फ़ोन में, तो मैं यहाँ पर जाता हूँ सेंड के अंदर में, सेंड को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर एक बार कोड आ जाएगा, वापस आपको उसी का वेट करना है। यहाँ पर एक बार कोड आ जाएगा।
अब xender को मैं अपने फ़ोन में भी ओपन कर लेता हूँ। आप देख सकते हो साइड में फ़ोन की स्क्रीन है। यहाँ पर मैं रिसीव के ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ। यहाँ पर सिलेक्ट कर ले रहा हूँ स्कैन कनेक्ट पे और यहाँ पर मैं इस कोड को स्कैन कर ले रहा हूँ। आप देख सकते हो कि फ़ोन में जो है वो कनेक्ट हो चुका है और आप यहाँ पर देख भी पा रहे होगे कि फ़ोन में xender कनेक्ट हो चुका है। अब चलिए मैं कुछ फाइल आपको ट्रांसफ़र करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं कुछ फ़ोटो को ट्रांसफ़र अपने टीवी में कर रहा हूँ, वो अब मैं आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए ये एक फ़ोटो रही, इसको मैं यहाँ पे सेंड करता हूँ और आप देख सकते हो कि ये फ़ोटो टीवी में ट्रांसफ़र हो चुकी है। तो चलिए फ़ोटो सेक्शन में जाते हैं और देख सकते हैं कि मैंने अभी इसी फ़ोटो को ट्रांसफ़र किया था अपने फ़ोन से और वो यहाँ पर आपको टीवी के अंदर में दिख रही है। तो कुछ इस तरह से आप अपने टीवी में किसी ऐप को भी भेज सकते हो, किसी मीडिया फाइल को भी आप भेज सकते हो, मूवीज़ वगैरह भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो आई थिंक कि काफ़ी बेटर है xender, आप यूज़ कर सकते हैं अपने Mi tv में और आपको इससे किसी भी तरह की प्रॉब्लम आपको फेस करने को नहीं मिलेगी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपका कोई सवाल और सुझाव हो तो नीचे कमेंट करना मत भूलिए। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक और Share नहीं किया है तो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को आप Share कर दीजिए। चैनल पर अगर आप पहली बार हो तो चैनल को आप Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए कुछ ऐसे ही Mi tv से रिलेटेड इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।
Music keeps me dancing.